श्री गणेशाय नमः। श्री जानकी वल्लभो विजयते। श्री रामचरितमानस लंकाकाण्ड। काटत बढ़ई शीस समुदाई, जिमि प्रतिलाभ लोभ अधिकाई। मरई नरिपुसम भयउ विशेषा, राम विभीषण तन तब देखा।
काटते ही सिरों का समूह बढ़ जाता है, जैसे प्रत्येक लाभ पर लोभ बढ़ता है। शत्रु मरता नहीं और परिश्रम बहुत हुआ। तब श्री रामचंद्र जी ने विभीषण की ओर देखा।
उमा कालु मर जाकी ईछा, सो प्रभु कर जन प्रीति परीछा। सुनु सर्वज्ञ चराचर नायक, प्रणत पाल सुर मुनि सुखदायक।
शिवजी कहते हैं, हे उमा, जिसकी इच्छा मात्र से काल भी मर जाता है, वही प्रभु सेवक की प्रीति की परीक्षा ले रहा है। विभीषण ने कहा, हे सर्वज्ञ, हे चराचर के स्वामी, हे शरणागत के पालन करने वाले, देवता और मुनियों को सुख देने वाले, सुनिए।
नाभिकुंड पीयूष बस याके, नाथ जिये रावण बल ताके। सुनत विभीषण बचन कृपाला, हर्षि कहे कर बान कराला।
इसके नाभि कुंड में अमृत का निवास है। हे नाथ, रावण उसी के बल पर जीता है। विभीषण के वचन सुनते ही कृपालु श्री रघुनाथ जी ने हर्षित होकर हाथ में विकराल बाण लिए।
अशुभ होन लागे तब नाना, रोवै खर काल बहु स्वाना। बोले खग जग आरती हेतु, प्रगट नय भये नभ जय तै केतु।
उस समय नाना प्रकार के अपशकुन होने लगे। बहुत से गधे, सियार और कुत्ते रोने लगे। जगत के दुख को सूचित करने के लिए पक्षी बोलने लगे। आकाश में जहां तहां केतु प्रकट हो गए।
दस दिशि दाह होन अति लागा, भयउ परब बिनु रबि उपरागा। मंदोदरी उर कंपति भारी, प्रतिभा स्रवहि नभ नयन मग बारी।
दसों दिशाओं में अत्यंत दाह होने लगा, आग लगने लगी। बिना ही योग के सूर्य ग्रहण होने लगा। मंदोदरी का हृदय बहुत कांपने लगा। मूर्तियों मूर्तियां नेत्र मार्ग से जल बहाने लगी।
प्रतिभा हृदय पबिता पात नभ अति बात बै डोलति मही। बरसहि बलाहक रुधिर कच रज अशुभ अति सक को कही। उत्पात अमित बिलोकी नभ सुर विकल बोलहि जय जय।
सुर सबै जानि कृपाल रघुपति चाप सर जोरत भये।
मूर्तियां रोने लगी, आकाश से वज्रपात होने लगे, अत्यंत प्रचंड वायु बहने लगी, पृथ्वी हिलने लगी, बादल रक्त, बाल और धूल की वर्षा करने लगे। इस प्रकार इतने अधिक मंगल अमंगल होने लगे कि उनको कौन सह सकता है। अपरिमित उत्पात देखकर आकाश में देवता व्याकुल होकर जय जय पुकार उठे। देवता को भयभीत जानकर कृपालु श्री रघुनाथ जी धनुष पर बाण संधान करने लगे।
खैंची सरासन श्रवण लगी छाड़े सर एक तीस। रघुनायक सायक चले मानहु काल फनीस। मंगलभवनअमंगलहारी द्रवउसु दशरथ अजिर बिहारी।
कानों तक धनुष को खींचकर श्री रघुनाथ जी ने इकतीस बाण छोड़े। ये श्री रामचंद्र जी के बाण ऐसे चले मानो काल सर्प हो।
सायक एक नाभि सर सोखा अपर लगे भुज सिर करि रोषा। लै सिर बाहु चले नाराचा सिर भुजहीन रुंड मही नाचा।
एक बाण ने नाभि के अमृत कुंड को सोख लिया, दूसरे तीस तीस बाण कोप करके उसके सिरों और भुजाओं में लगे। बाण सिरों और भुजाओं को लेकर चले। सिरों और भुजाओं से रहित रुंड ना पृथ्वी पर नाचने लगा।
धरनि दसई धर धाव प्रचंडा तब सर हति प्रभु कृत दुई खंडा। गरजेउ मरत घोर रव भारी कहाँ राम रन हतहु पचारी।
धड़ प्रचंड वेग से दौड़ता है जिससे धरती धंसने लगती है। तब प्रभु ने बाण मारकर उसके दो टुकड़े कर दिए। मरते समय रावण बड़े घोर शब्द से गरज कर बोला, राम कहाँ है? मैं ललकार कर उनको युद्ध में मारूं।
डोली भूमि गिरत दस कंधर क्षुभित सिंधु सरि दिग गज भूधर। धरनि परेउ दौ खंड बड़ाई चापि भालु मरकट समुदाई।
रावण के गिरते ही पृथ्वी हिल गई। समुद्र, नदियां, दिशाओं के हाथी और पर्वत क्षुब्ध हो उठे। रावण धड़ के दोनों टुकड़ों को फैलाकर भालू और वानरों के समुदाय को दबाता हुआ पृथ्वी पर गिर पड़ा।
मंदोदरी आगे भुज सीसा धरि सर चले जहाँ जगदीसा। प्रभसि सब निषंग महु जाई देखि सुरन दुदुम्भि बजाई।
रावण की भुजा भुजाओं और सिरों को मंदोदरी के सामने रखकर राम बाण यहाँ चले जहाँ जागीश्वर जगदीश्वर श्री राम जी थे। सब बाण जाकर तरकस में प्रवेश कर गए। यह देखकर देवताओं ने नगाड़े बजाए।
तासु तेजु समान प्रभु आनन हर्ष देखि शंभु चतुरानन। जय जय धुनि पूरी ब्रह्मंडा जय रघुबीर प्रबल भुज दंडा।
रावण का तेज प्रभु के मुख में समा गया। यह देखकर शिवजी और ब्रह्मा जी हर्षित हुए। ब्रह्मांड भर में जय जय की ध्वनि भर गई। प्रबल भुजदंडों वाले श्री रघुवीर की जय हो।
बरषई सुवन देव मुनि वृंदा जय कृपाल जय जयति मुकुंदा।
देवता और मुनियों के समूह फूल बरसाते हैं और कहते हैं, कृपालु की जय हो, मुकुंद की जय हो, जय हो।
जय कृपा कंद मुकुंद द्वंद हरन सरन सुख प्रद प्रभो कल दल बिदारन परम कारण कारुणिक सदा विभो। सुर सुमन वर्षई हर्ष संकुल बाज दूदम गह गही संग्राम अंगन राम अंग अनंग बहु शोभा लही।
हे कृपा के कंद हैं, मोक्षदाता मुकुंद, हे द्वंद्व को हरने वाले, शरणागत को सुख देने वाले प्रभु, हे दुष्ट दल को विदीर्ण करने वाले, हे कारणों के भी परम कारण, हे सदा करुणा करने वाले, हे सर्वव्यापक विभो, आपकी जय हो। देवता हर्ष में भरे हर हुए पुष्प बरसाते हैं, घमाघम नगाड़े बज रहे हैं। रणभूमि में श्री रामचंद्र जी के अंगों ने बहुत से कामदेवों की शोभा प्राप्त की।
सिर जटा मुकुट प्रसून बिच बिच अति मनोहर राजही जनु नील गिरि पर तड़ित पटल समेत उड़गन भ्राजही। भुज दंड सर को दंड फेरत रुधिर कन तन अति बने जनु राय मुनि तमाल पर बैठी विपुल सुख आपने।
सिर पर जटाओं का मुकुट है जिसके बीच में अत्यंत मनोहर पुष्प शोभा दे रहे हैं, मानो नीले पर्वत पर बिजली के समूह सहित नक्षत्र सुशोभित हो रहे हैं। श्री राम जी अपने भुज दंडों से बाण और धनुष फिरा रहे हैं। शरीर पर रुधिर के कण अत्यंत सुंदर लगते हैं, मानो तमाल के वृक्ष पर बहुत सी ललू ललमुनिया चिड़िया अपने महान सुख में मग्न हुई निश्चल बैठी हैं।
कृपा दृष्टि करि वृष्टि प्रभु अभय अभय कई सुर वृंद भालुकीस सब हर्षे। जय सुख धाम मुकुंद मंगलभवनअमंगलहारी द्रवउसु दशरथ अजिर बिहारी।
प्रभु श्री रामचंद्र जी ने कृपा दृष्टि की चर्चा करके देव समूह को निर्भय कर दिया। वानर भालू सब हर्षित हुए और सुखधाम मुकुंद की जय ही हो ऐसा पुकारने लगे।
पति सिर देखत मंदोदरी, मूर्छित बिकल धरनी खसि परी। जुवति वृंद रोवत उठि धाई, ते उठाई रावण पहियाई।
पति के सिर देखते ही मंदोदरी व्याकुल और मूर्छित होकर धरती पर जा गिरी पड़ी। स्त्रियां रोती हुई दौड़ी और उस मंदोदरी को उठाकर रावण के पास गई।
पति गति देखि ते करहि पुकारा, छूटे कच नहीं बपुष संभारा। उर ताड़ना करहि विधि नाना, रोवत करहि प्रताप बखाना। पति की ऐसी दशा देखकर वे पुकार पुकार कर विलाप करने लगी। उनके बाल खुल गए और वे शरीर को संभाल ना सकी। वे अनेक प्रकार से छाती पीटती हैं और रो रो कर रावण के प्रताप का बखान करती हैं। तब बलनाथ डोल नित धरनी, तेजहीन पावक शशि तरनी। शेष कमट सही सकही न भारा, सो तनु भूमि परऊं भरी छारा। हे नाथ, तुम्हारे बल से धरती नित्य कांपती रहती थी। अग्निदेव, चंद्रमा और सूर्य तुम्हारे सामने कांतिहीन थे। शेष और कश्यप भी जिसके भार को सहने में असमर्थ थे, वही तुम्हारा शरीर आज धूल से भरा हुआ पृथ्वी पर पड़ा है। वरुण कुबेर सुरेर सुरेश समीरा, रन सन मुख धर काहु न धीरा। भुज बल जितेउ काल जम साई, आजु परेउ अनाथ की नाई। वरुण, कुबेर, इंद्र और वायु, इनमें से कोई भी रण में तुम्हारे सामने धीरज धारण ना कर सका। हे स्वामी, तुमने अपनी भुजाओं के बल से काल और यमराज को भी जीत लिया था। आज वही तुम अनाथ की तरह पड़े हो। जगत विदित तुम्हारी प्रभुताई, सुत परिजन बल बरनि न जाई। राम विमुख असहालु तुम्हारा, रहा न को कुल रोव निहारा। तुम्हारा प्रताप जो जगत भर में विदित है, तुम्हारे पुत्रों और कुटुंबियों के बल का तो वर्णन ही नहीं हो सकता। श्री रामचंद्र जी से शत्रुता करने से ही तुम्हारी ऐसी दुर्दशा हुई कि आज तुम्हारे वंश में कोई रोने वाला भी ना रह गया। तब बस विधि प्रपंच सब नाथा, सभे दिसिप नित ना वही माथा। अब तब सिर भुज जम्बुक खाई, राम विमुख यह अनुचित नाही।
हे नाथ, विधाता की सारी सृष्टि तुम्हारे वश में थी। लोकपाल सदा भयभीत होकर तुमको मस्तक नवाते थे, किंतु हाय, अब तुम्हारे सिर और भुजाओं को गीदड़ खा रहे हैं। राम विमुख के लिए ऐसा होना अनुचित भी नहीं है।
काल बिबस पति कहा न माना, अग जगनाथ मनुज करि जाना।
हे पति, काल के पूर्ण वश में होने से तुमने किसी का कहना नहीं माना और चराचर के नाथ परमात्मा को मनुष्य करके जाना।
जानेउ मनुज दरि दनुज कानन दहन पावक हरि स्वयं। जेहि नमत शिव ब्रह्मादि सुर पिय भजऊ नहीं करुणामयम। आजन्म ते पर द्रोह रत पापोघमय तव तनु अयम। तुमहु दियो निज धाम राम नमामि ब्रह्म निरामयम्।
दैत्य रूपी वन को जलाने के लिए अग्नि स्वरूप साक्षात श्री हरि को तुमने मनुष्य करके जाना। शिव और ब्रह्मा आदि देवता जिनको नमस्कार करते हैं, उन करुणामय भगवान को हे प्रियतम तुमने नहीं भजा। तुम्हारा यह शरीर जन्मों से ही दूसरों से द्रोह करने में तत्पर तथा पाप समूह में रहा। इतने पर भी जिन निर्विकार ब्रह्म श्री राम जी ने तुमको अपना धाम दिया, उसको मैं नमस्कार करती हूँ।
एह नाथ रघुनाथ सम कृपा सिंधु नहीं आन। जोगी वृंद दुर्लभ गति तोहि दीनि भगवान। मंगलभवनअमंगलहारी द्रवउसु दशरथ अजिर बिहारी।
आह नाथ, श्री रघुनाथ जी के समान कृपा का समुद्र दूसरा कोई नहीं है। जिन भगवान ने तुमको यह गति दी जो योगी समाज को भी दुर्लभ है।
तेहि निशि सीता पहि जाई, त्रिजटा कहि सब कथा सुनाई। सिर भुज बाढ़ी सुनत रिपु केरी, सीता उर भई त्रास घनेरी।
उसी रात त्रिजटा ने सीता जी के पास जाकर उन्हें सब कथा कह सुनाई। शत्रु के सिर और भुजाओं की बढ़ती का संवाद सुनकर सीता जी के हृदय में बड़ा दुख हुआ।
मुख मलिन उपजा मन चिंता, त्रिजटा सन बोली तब सीता। होई काह कहसी किन माता, केहि विधि मारहि विश्व दुख दाता।
उनका मुख उदास हो गया, मन में चिंता उत्पन्न हो गई। तब सीता जी त्रिजटा से बोली, हे माता, बताती क्यों नहीं, क्या होगा? संपूर्ण विश्व को दुख देने वाला यह किस प्रकार मरेगा?
रघुपति सर सिर कटेउ न मरई, विधि विपरीत चरित सब करई। मोर अभाग्य जियावत ओही, जोहि जो हरिपद कमल बिछोही।
श्री रघुनाथ जी के बाणों से सिर कटने पर भी नहीं मरता। विधाता सारे चरित्र विपरीत ही कर रहा है। सच बात तो यह है कि मेरा दुर्भाग्य ही उसे जिला रहा है जिसने मुझे भगवान के चरण कमलों से अलग कर दिया है।
जेहि कृत कपट कनक मृग झूठा, अजहु सुदेव मोहि पर रूठा। जेहि विधि मोहि दुख तुसा सहाय, लक्ष्मण कहूँ कटु बचन कहाए।
जिसने कपट का झूठा स्वर्ण मृग बनाया था, वही देव अब भी मुझ पर रूठा हुआ है। जिस विधाता ने मुझसे दुसह दुख सहन कराए और लक्ष्मण को कड़वे वचन कहलाए।
रघुपति बिरह सविष सर भारी, तकि तकि मार बार बहु मारी। ऐसे दुख जो राख मम प्राणा, सोई विधि ताहि जियाव नाना।
जो श्री रघुनाथ जी के विरह रूपी बड़े विशाल बाणों से तक तक कर मुझे बहुत बार मारकर अब भी मार रहा है और ऐसे दुख में भी जो मेरे प्राणों को रख रहा है, वही विधाता उसको जिला रहा है, दूसरा कोई नहीं।
बहु विधि कर विलाप जानकी, करि करि सुरति कृपा निधान की। कह त्रिजटा सुनु राजकुमारी, उर सर लागत मरई सुरारी।
कृपा निधान श्री राम जी की याद कर करके जानकी जी बहुत प्रकार से विलाप कर रही हैं। त्रिजटा ने कहा, हे राजकुमारी सुनो, देवताओं का शत्रु रावण हृदय में बाण लगते ही मर जाएगा।
प्रभुता ते उर हतई न तेहि, एहि के हृदय बसति बेदेही।
परंतु प्रभु उसके हृदय में बाण इसलिए नहीं मारते कि इसके हृदय में जानकी जी बसती हैं।
एहि के हृदय बस जानकी, जानकी उर मम बास है। मम उदर भुवन अनेक लागत बान सब कर नास है। सुनि बचन हर्ष विषाद मन अति देखी पुनि त्रिजटा कहा अब मरहि रिपु एहि विधि सुनहि सुंदरी तजहि संशय महा।
वे यही सोचकर रह जाते हैं कि जिसके हृदय में जानकी का निवास है, जानकी के हृदय में मेरा निवास है और मेरे उदर में अनेकों भुवन हैं, अतः रावण के हृदय में बाण लगते ही सब भुवनों का नाश हो जाएगा। यह वचन सुनकर सीता जी के मन में अत्यंत हर्ष और विषाद हुआ देखकर त्रिजटा ने फिर कहा, हे सुंदरी, महान संदेह का त्याग कर दो, अब सुनो, शत्रु इस प्रकार मरेगा।
काटत सिर होई विकल छुटि जाई तब ध्यान, तब रावहि हृदय महु मरे राम सुजान। मंगलभवनअमंगलहारी, द्रवउ सो दशरथ अजिर बिहारी।
सिरों के बार बार काटे जाने से जब वह व्याकुल हो जाएगा और उसके हृदय से तुम्हारा ध्यान छूट जाएगा, तब सुजान श्री राम जी रावण के हृदय में बाण मारेंगे।
अस कही बहुत भांति समुझाई, पुनि त्रिजटा निज भवन सिधाई। राम सुभाव सुमरि बेदेही, उपजी विरह व्यथा तेही।
ऐसा कहकर और सीता जी को बहुत प्रकार से समझाकर फिर त्रिजटा अपने घर चली गई। श्री रामचंद्र जी के स्वभाव का स्मरण करके जानकी जी को अत्यंत विरह व्यथा उत्पन्न हुई।
निशेष से निंदति बहु भांति, जुग सम भई सिराति नराति। करति विलाप मन ही मन भारी, राम बिरह जानकी दुखारी।
वे रात्रि की और चंद्रमा की बहुत प्रकार से निंदा कर रही हैं और कह रही हैं, रात युग के समान बड़ी हो गई, वह बीतती ही नहीं। जानकी जी श्री राम जी के विरह में दुखी होकर मन ही मन भारी विलाप कर रही हैं।
जब अति भयउ विरह उर दाहु, फरक्यउ बाम नयन अरु बाहु। सगुन बिचारि धरी मन धीरा, अब मिलहि कृपाल रघुबीरा।
जब विरह के मारे हृदय में दारुण दाह हो गया, तब उनका बायां नेत्र और बाहु फड़क उठे। शकुन समझकर उन्होंने मन में धैर्य धारण किया कि अब कृपालु श्री रघुवीर अवश्य मिलेंगे।
इहाँ अर्ध निशि रावनु जागा, निज सारथी सन खीजन लागा। सठ रन भूमि छड़ाय सिमोहि, तिग दिग अधम मंद मति तोही।
यहाँ आधी रात को रावण जागा और अपने सारथी पर रुष्ट होकर कहने लगा, अरे मूर्ख, तूने मुझे रणभूमि से अलग कर दिया। अरे अधम, अरे मंदबुद्धि, तुझे धिक्कार है, धिक्कार है।
तेहि पद गही बहु विधि समुझावा, भोरु भये रथ चढ़ि पुनि धावा। सुनिया गवनु दसानन केरा, कपिदल खर भर भयउ घनेरा।
सारथी ने चरण पकड़कर रावण को बहुत प्रकार से समझाया। सवेरा होते ही वह रथ पर चढ़कर फिर दौड़ा। रावण का आना सुनकर वानरों की सेना में बड़ी खलबली मच गई।
जह तह भूधर विटप उपारी, धाय कटक टाई भट भारी।
वे भारी योद्धा जहां तहां से पर्वत और वृक्ष उखाड़कर दांत कटकटाकर दौड़े।
धाये जो मरकट विकट भालु कराल, कर भूधर धरा अति कोप करहि प्रहार। मारत भजी चले रजनी चरा। बिचलाई दल बलवंत की सन घेरी पुनि रावनु लियो। चह दिशि चपेटन मारी नखन, बिदारी तनु व्याकुल कियो।
विकट और विकराल वानु वानर भालू हाथों में पर्वत लिए दौड़े। वे अत्यंत क्रोध करके प्रहार करते हैं। उनको मारने से राक्षस भाग चले। बलवान वानरों ने शत्रु की सेना को विचलित करके फिर रावण को घेर लिया। चारों ओर से चपेटे मारकर और नखों से शरीर विदीर्ण कर वानरों ने उसको व्याकुल कर दिया।
देखी महाक मरकट प्रबल रावण कीन विचार। अंत रहित होई निमिष महु कृत माया विस्तार। मंगलभवनअमंगलहारी द्रवउ दशरथ अजिर बिहारी।
वानरों को बड़ा ही प्रबल देखकर रावण ने विचार किया और अंतर्धान होकर क्षण भर में उसने माया फैलाई।
जब कीन तेहि जब कीन तेहि पाषंड भये प्रगट जंतु प्रचंड। बेताल भूत पिशाच कर धरे धनु नाराच।
जब उसने पाखंड रचा तब भयंकर जीव प्रकट हो गए। बेताल भूत और पिशाच हाथों में धनुष बाण लिए हुए प्रकट हुए।
जोगिनी गए करवाल एक हाथ मनुज कपाल। करि सद्य सोनित पान नाचई करई बहु ज्ञान।
योगनियां एक हाथ में तलवार और दूसरे हाथ में मनुष्य की खोपड़ी लिए ताजा खून पीकर नाचने और बहुत प्रकार के गीत गाने लगी।
धरु मारू बोलहि घोर रही पूरी धुनि चहु ओर। मुख बाई धावई खान तबे लगे कीस परान।
वे पकड़ो मारो आदि घोर शब्द बोल रही हैं। चारों ओर सब दिशाओं में यह ध्वनि भर गई। वे मुख फैलाकर खाने दौड़ती हैं, तब वानर भागने लगे।
जह जाई मरकट भागी तह भरत देखई आगी। भये विकल बानर भालू पुनि लाग वर्षई बालू।
वानर भागकर जहां भी जाते हैं वहीं आग जलती देखते हैं। वानर व्याकुल वानर भालू व्याकुल हो गए। फिर रावण बालू बरसाने लगा।
जह तह थकित करि कीस गरजऊँ बहुरी दस सीस। लछिमन कपीस समेत भये सकल बीर अचेत।
वानरों को जहां तहां तकित कर रावण फिर गरजा। लक्ष्मण जी और सुग्रीव सहित सभी वीर अचेत हो गए।
हा राम हा रघुनाथ कही सुभट मीजई हाथ। एहि विधि सकल बल तोरी तेहि कीन कपट बहोरी।
हा रामा, हा राम, रघुनाथ पुकारते हुए श्रेष्ठ योद्धा अपने हाथ मलते हैं। इस प्रकार सबका बल तोड़कर रावण ने फिर दूसरी माया रची।
प्रगट से विपुल हनुमान धाये गहे पाषाण। तिन रामु घेरे जाई चहु दिशि बरूथ बनाई।
उसने बहुत से हनुमान प्रकट किए जो पत्थर लिए दौड़े। उन्होंने चारों ओर दल बनाकर श्री रामचंद्र जी को जा घेरा।
मारहु धरहु जनि जाई कट कटहि पूछ उठाई। देह दिशि लंगूर विराज तेहि मध्य कौसल राज।
ये पूंछ उठाकर कटकटाते हुए पुकारने लगे, मारो पकड़ो जाने न पाए। उनके लंगूर दसों दिशाओं में शोभा दे रहे हैं और उनके बीच में कौशल राज श्री राम जी हैं।
तेहि मध्य कौसल राज सुंदर श्याम तन शोभालही। जनु इंद्र धनुष अनेक की बर बारी तुंग तमालही। प्रभु देखी हर्ष विषाद उर सुर बदत जय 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 करी। रघुबीर एक ही तीर कोपि निमेष महु माया हरी।
उनके बीच में कौशल राज का सुंदर श्याम और शरीर ऐसे शोभा पा रहा है मानो ऊँचे तमाल वृक्ष के लिए अनेकों इंद्रधनुषों की श्रेष्ठ बाण बनाई गई हो। प्रभु को देखकर देवता हर्ष और विषाद युक्त हृदय में जय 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 ऐसा बोलने लगे। तब श्री रघुवीर ने क्रोध करके एक ही बाण में निमेष मात्र में रावण की सारी माया हर ली।
माया विगत कपि भालु हर्षे बिटप गिरि गिरि सब फिरे। सरनि कर छाड़े राम रावण बाहु सिर पुनि मही गिरे। श्री राम रावण समर चरित अनेक कल्प जोगावहि। सत शेष सारद निगम कपि देऊ ददपि पार न पावही।
माया दूर हो जाने पर वानर भालू हर्षित हुए और वृक्ष तथा पर्वत ले लेकर सब लौट पड़े। श्री राम जी ने बाणों के समूह छोड़े जिनसे रावण के हाथ और सिर कट कट कर पृथ्वी पर गिर पड़े। श्री राम जी और रावण के युद्ध का चरित्र यदि सैकड़ों शेष सरस्वती वेद और कवि अनेक कल्पों तक गाते रहे तो भी उसका पार नहीं पा सकते।
ताके गुण गण कछु कहे जड़मति तुलसीदास। जिमि निज बल अनुरूप ते माछी उड़ई आकाश। काटे सिर भुज बार बहु मरत न भट लंकेश। प्रभु क्रीड़त सुर सिद्ध मुनि व्याकुल देखि कलेश। मंगलभवनअमंगलहारी द्रवउस दशरथ अजिर बिहारी।
उसी चरित्र के कुछ गुणगण मंदबुद्धि तुलसीदास ने कहे हैं, जैसे मक्खी भी अपने पुरुषार्थ के अनुसार आकाश में उड़ती है, सिर और भुजाएँ बहुत बार काटी गई, फिर भी वीर रावण मरता नहीं। प्रभु तो खेल रहे हैं, परंतु मुनि सिद्ध और देवता उस क्लेश को देखकर व्याकुल हैं।
मंदोदरी बचन सुनि काना, सुर मुनि सिद्ध सबिन सुख माना। अज महेश नारद सनकादि, जे मुनि बर परमारथ बादी।
मंदोदरी के वचन कानों में सुनकर देवता, मुनि और सिद्ध सभी ने सुख माना। ब्रह्मा, महादेव, नारद और सनकादि तथा और भी जो परमार्थवादी परमात्मा के तत्व को जानने और कहने वाले श्रेष्ठ मुनि थे।
भरि लोचन रघुपतहि निहारी, प्रेम मगन भय सब भय सुखारी। रुदन करत देखी सब नारी, गयउँ विभीषण मन दुख भारी।
वे सभी श्री रघुनाथ जी को नेत्र भरकर निरख कर प्रेम मग्न हो गए और अत्यंत सुखी हुए। अपने घर की सब स्त्रियों को रोती हुई देखकर विभीषण जी के मन में बड़ा भारी दुख हुआ और वे उनके पास गए।
बंधु दशा बिलोकी दुख कीना, तब प्रभु अनुजहि आय सुदीना। लक्ष्मण तेहि बहु विधि समुझायो, बहुरी विभीषण प्रभु पहि आयो।
उन्होंने भाई की दशा देखकर दुख किया। तब प्रभु श्री राम जी ने छोटे भाई को आज्ञा दी कि जाकर विभीषण को धैर्य बंधाओ। लक्ष्मण जी ने उन्हें बहुत प्रकार से समझाया। तब विभीषण प्रभु के पास लौट आए।
कृपा दृष्टि प्रभु ताहि बिलोका, करहु कृहा परिहरि सब को शोका। कीन क्रिया प्रभु आय सुमानी, विधिवत देश काल जिय जानी।
प्रभु ने उनको कृपा दृष्टि से देखा और कहा, सब शोक त्याग कर रावण की अंत्येष्टि किया क्रिया करो। प्रभु की आज्ञा मानकर और हृदय में देश और काल का विचार करके विभीषण जी ने विधि पूर्वक सब क्रिया की।
मंदोदरी आदि सब देई तिलांजलि ताही। भवन गई रघुपति गुण गण बरनत मन माही। मंगलभवनअमंगलहारी द्रवहु सो दशरथ अजिर बिहारी।
मंदोदरी आदि सब स्त्रियाँ उसे तिलांजलि देकर मन में श्री रघुनाथ जी के गुण समूहों का वर्णन करती हुई महल को गई।
आई विभीषण पुनि सिर नायो, कृपा सिंधु तब अनुज बोलायो। तुम कपीस अंगद नल नीला, जामवंत मारुति नयसीला। सब मिलि जाहु विभीषण साथा, सारे हूँ तिलक कहूँ रघुनाथा। पिता बचन मैं नगर न आवऊँ, आपु सरिस कपि अनुज पठावऊँ।
सब क्रिया कर्म करने के बाद विभीषण ने आकर पुनः सिर नवाया। तब कृपा के समुद्र श्री राम जी ने छोटे भाई लक्ष्मण जी को बुलाया। श्री रघुनाथ जी ने कहा कि तुम वानर राज सुग्रीव, अंगद, नल, नील, जामवंत और मारुति सब नीति निपुण लोग मिलकर विभीषण के साथ जाओ और उन्हें राज तिलक कर दो। पिताजी के वचनों के कारण मैं नगर में नहीं आ सकता, पर अपने ही समान वानर और छोटे भाई को भेजता हूँ।
तुरत चले कपि सुनि प्रभु बचना, कीन जाई तिलक कई रचना। सादर सिंहासन बैठारी, तिलक सारी स्तुति अनुसारी।
प्रभु के वचन सुनकर वानर तुरंत चले और उन्होंने जाकर राज तिलक की सारी व्यवस्था की। आदर के साथ विभीषण को सिंहासन पर बैठाकर राज तिलक किया और स्तुति की।
जोरी पानी सबहि सिर नाए, सहित विभीषण प्रभु पहि आए। तब रघुबीर बोली कपिली ने, कही प्रिय बचन सुखी सब कीने।
सभी ने हाथ जोड़कर उनको सिर नवाए। तदंतर विभीषण जी सहित सब प्रभु के पास आए। तब श्री रघुवीर ने वानरों को बुला लिया और प्रिय वचन कहकर सबको सुखी किया।
किए सुखी कही किए सुखी कही बानी, सुधा सम बल तुम्हारे रिपु हयो। पायो विभूषण राजु तिहु पर जसु तुम्हारो नित नयो। मोहि सहित शुभ कीरति तुम्हारी परम प्रीति जो गायहि। संसार सिंधु अपार पार प्रयास बिनु नर पायहि।
भगवान ने अमृत के समान यह वाणी कहकर सबको सुखी किया कि तुम्हारे ही बल से यह प्रबल शत्रु मारा गया और विभीषण ने राज्य पाया। इसके कारण तुम्हारा यश तीनों लोकों में नित्य बना रहेगा। जो लोग मेरे सहित तुम्हारी शुभ कीर्ति को परम प्रेम के साथ गाएँगे, वे बिना ही परिश्रम इस अपार संसार का पार पा जाएँगे।
प्रभु के बचन श्रवण सुनी नहीं अगाई कपि पुंज। बार बार सिर नावही गयई सकल पद कंज। मंगलभवनअमंगलहारी द्रवउ सो दशरथ अजिर बिहारी।
प्रभु के वचन कानों से सुनकर वानर समूह तृप्त नहीं होते। वे सब बार बार सिर नवाते हैं और चरण कमलों को पकड़ते हैं।
पुनि प्रभु बोलि लियउँ हनुमाना लंका जाहु कयउँ भगवाना। समाचार जान कहि सुनावहु तासु कुशल कै तुम चलियावहु।
फिर प्रभु ने हनुमान जी को बुला लिया। भगवान ने कहा, तुम लंका जाओ, जानकी को सब समाचार सुनाओ और उसका कुशल समाचार लेकर तुम चले आओ।
तब हनुमंत नगर महु आए सुनि निशिचरि निशिचा निशाचर धाये। बहु प्रकार तिन पूजा कीनी जनक सुता देखाई पुनि दीनी।
तब हनुमान जी नगर में आए। यह सुनकर राक्षस राक्षसी दौड़े। उन्होंने बहुत प्रकार से हनुमान जी की पूजा की और फिर श्री जानकी जी को दिखला दिया।
दूरई ते प्रणाम कपि कीना रघुपति दूत जानकी चीना। कहूँ तात प्रभु कृपा निकेता कुशल अनुज कपिसेन समेता।
हनुमान जी ने दूर से ही प्रणाम किया। जानकी जी ने पहचान लिया कि वह श्री रघुनाथ जी का दूत है और पूछा, हे तात, कहो, कृपा के धाम मेरे प्रभु छोटे भाई और वानरों की सेना सहित कुशल से तो है?
सब विधि कुशल कोसलाधीसा मातु समर जीत्यु दस सीसा। अबिचल राजु विभीषण पायो सुनि कपि बचन हर्ष उर छायो।
हनुमान जी ने कहा, हे माता, कौशलपति श्री राम जी सब प्रकार से सकुशल हैं। उन्होंने संग्राम में दस सिर वाले रावण को जीत लिया है और विभीषण ने अचल राज्य प्राप्त किया है। हनुमान जी के वचन सुनकर सीता जी के हृदय में हर्ष छा गया।
अति हर्ष मन तन पुलक लोचन सजल कह पुनि पुनि रमा का देहु तोहि त्रिलोक महु कपि किमपि नहीं बानी समा। सुनु मातु मैं पायो अखिल जग राजु आजु न संशयम। रन जीति रिपुदल बांधव जुत पश्यामि राम मनायम।
श्री जानकी जी के हृदय में अत्यंत हर्ष हुआ। उनका शरीर पुलकित हो गया और नेत्रों में जल छा गया। वे बार बार कहती हैं, हे हनुमान, मैं तुझे क्या दूं? इस वाणी के समान तीनों लोकों में और कुछ भी नहीं है। हनुमान जी ने कहा, हे माता सुनिए, मैंने आज निसंदेह सारे जगत का राज्य पा लिया, जो मैं रण में शत्रु को जीतकर भाई सहित निर्विकार श्री राम जी को देख रहा हूँ।
सुनु सुत सदगुण सकल तब हृदय बसौ हनुमंत। सानुकूल कोसलपति रहूं समेत अनंत। मंगलभवनअमंगलहारी द्रभउ सो दशरथ अजिर बिहारी।
जानकी जी ने कहा, हे पुत्र सुन, समस्त सद्गुण तेरे हृदय में बसे और हे हनुमान, शेष लक्ष्मण जी सहित कौशलपति प्रभु सदा तुझ पर प्रसन्न रहे।
अब सोई जतनु करऊँ तुम ताता देखऊँ नयन साम मृदु गाता। तब हनुमान राम पही जाई जनक सुता कै कुशल सुनाई।
हे तात, अब तुम यही उपाय करो जिससे मैं इन नेत्रों से प्रभु के कोमल श्याम शरीर के दर्शन करूं। तब श्री रामचंद्र जी के पास जाकर हनुमान जी ने जानकी जी का कुशल समाचार सुनाया।
सुनि संदेशु भानुकुल भूषण बोल लिए जुवराज विभीषण। मारुत सुत के संग सिधावहु सादर जनक सुतहि लै आवहु।
सूर्य कुलभूषण श्री राम जी ने संदेश सुनकर युवराज अंगद और विभीषण को बुला लिया और कहा, पवन पुत्र हनुमान के साथ जाओ और जानकी जी को आदर के साथ ले आओ।
तुरतहि सकल गए जय सीता से वही सब निशिचर विनीता। बेगी विभीषण तिनहि सिखायउँ तिन बहु विधि मजनु करवायउँ।
वे सब तुरंत ही वहां गए जहां सीता जी थी। सबकी सब राक्षसियां नम्रता पूर्वक उनकी सेवा कर रही थी। विभीषण जी ने शीघ्र ही उन लोगों को समझा दिया। उन्होंने बहुत प्रकार से सीता जी को स्नान कराया।
बहु प्रकार भूषण पहिराए, शिबिका रुचिर साजी पुनि ल्याए। तापर हरषि चढ़ी बैदेही, सुमरि राम सुख धाम सनेही।
बहुत प्रकार के गहने पहनाए और फिर वे एक, एक सुंदर पालकी सजाकर ले आए। सीता जी प्रसन्न होकर सुख के धाम प्रियतम श्री राम जी का स्मरण करके उस पर हर्ष के साथ चढ़ी।
बेत पानी रक्षक चहु पासा, चले सकल मन परम हुलासा। देखन भालु कीस सब आए, रक्षक कोपि निवारन धाये।
चारों ओर हाथी में हाथों में छड़ी लिए राक्षस चले। सबके मनों में परम उल्लास है। रीछ वानर सब दर्शन करने के लिए आए। तब राक्षस तब रक्षक क्रोध करके उनको रोकने रोकने दौड़े।
कह रघुबीर कहा मन मानहु, सीतहि सखा पयादे आनहु। देखऊँ कपि जननी की नाई, बिहसि कहा रघुनाथ गोसाई।
श्री रघुवीर ने कहा, हे मित्र, मेरा कहना मानो और सीता को पैदल ले जाओ, जिससे वानर उनको माता की तरह देखें। गोसाई श्री राम जी ने हंसकर ऐसा कहा।
सुनि प्रभु बचन भालु कपि हर्षे, नभ ते सुरन समन बहु बरषे। सीता प्रथम अनल महु राखी, प्रगट कीन चह अंतर या साखी।
प्रभु के वचन सुनकर रीछ वानर हर्षित हो गए। आकाश से देवताओं ने बहुत से फूल बरसाए। सीता जी के असली स्वरूप को पहले अग्नि में रखा था, अब भीतर के साक्षी भगवान उनको प्रकट करना चाहते हैं।
तेहि कारण करुणा निधि कहे कछुक दुर्बात, सुनत जातु धानी सब लागी करई विषाद। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवउ सो दशरथ अजिर बिहारी।
इसी कारण करुणा के भंडार श्री राम जी ने लीला से कुछ कड़े वचन कहे, जिन्हें सुनकर सब राक्षसियाँ विषाद करने लगी।
प्रभु के बचन शीस धरि सीता, बोली मन क्रम वचन पुनीता। लक्ष्मण हो धर्म के नेगी, पावक प्रगट करऊँ तुम बेगी।
प्रभु के वचनों को सिर चढ़ाकर मन, वचन और कर्म से पवित्र श्री सीता जी बोली, हे लक्ष्मण, तुम मेरे धर्म के नेगी, धर्म आचरण में सहायक बनो और तुरंत आग तैयार करो।
सुनि लक्ष्मण सीता कही बानी, विरह विवेक धर्म नीति सानी। लोचन सजल जोरि कर दो, प्रभु सन कछु कही सकत न हो।
श्री सीता जी की विरह, विवेक, धर्म और नीति से बनी हुई वाणी सुनकर लक्ष्मण जी के नेत्रों में विषाद के आंसुओं का जल भर आया। वे हाथ जोड़े खड़े रहे। वे भी प्रभु से कुछ कह नहीं सकते।
देखी राम रुख लक्ष्मण धाये, पावक प्रगटि काठ बहुलाए। पावक प्रबल देखी वैदेही, हृदय हर्ष नहीं भय कछु तेही।
फिर श्री राम जी का रुख देखकर लक्ष्मण जी दौड़े और आग तैयार करके बहुत सी लकड़ी ले आए। अग्नि को खूब बड़ी हुई देखकर जानकी जी के हृदय में हर्ष हुआ, उन्हें भय कुछ भी नहीं हुआ।
जो मन वच कर्म मम उर माही, तजि रघुबीर आन गति नाही। तो किसानु सब कई गति जाना, मो कहु हो श्रीखंड समाना।
सीता जी ने लीला से कहा, यदि मन, वचन और कर्म से मेरे हृदय में श्री रघुवीर को छोड़कर दूसरी गति अन्य किसी का आश्रय नहीं है, तो अग्निदेव जो सबके मन की गति जानते हैं, मेरे मन की गति जानकर मेरे लिए चंदन के समान शीतल हो जाएँ।
श्रीखंड सम पावक प्रवेशो कियो सुमरी प्रभु मैथिली। जय कोसलेश महेश बंदित चरण रति अति निर्मली। प्रतिबिंब अरु लौकिक कलंक प्रचंड पावक महु जरे। प्रभु चरित काहू न लखे नभ सुर सिद्ध मुनि देखहि खरे।
प्रभु श्री राम जी का स्मरण करके और जिनके चरण महादेव जी के द्वारा वंदित हैं तथा जिनमें सीता जी की अत्यंत विशुद्ध प्रीति है, उन कौशलपति की जयकार बोलकर जानकी जी ने चंदन के समान शीतल हुई अग्नि में प्रवेश किया। प्रतिबिंब सीता जी की छाया मूर्ति और उनका लौकिक कलंक प्रचंड अग्नि में जल गए। प्रभु के इन चरित्र को किसी ने नहीं जाना। देवता, सिद्ध और मुनि सब आकाश में खड़े देखते हैं।
धरि रूप पावक पानी कही श्री सत्य श्रुति जग विदित जो। जिमि क्षीर सागर इंदिरा राम ही समर पियानि सो। सो राम बाम विभाग राजति रुचिर अति शोभा भली। नवनील नीरज निकट मानहु कन्न कम कनक पंकज की कली।
तब अग्नि ने शरीर धारण करके वेदों में और जगत में प्रसिद्ध वास्तविक श्री सीता जी का हाथ पकड़ उन्हें श्री राम जी को वैसे ही समर्पित किया जैसे क्षीर सागर ने विष्णु भगवान को लक्ष्मी समर्पित की थी। वे सीता जी श्री रामचंद्र जी के वाम भाग में विराजित हुई। उनकी उत्तम शोभा अत्यंत ही सुंदर है, मानो नए खिले हुए नीले कमल के पास सोने के कमल की कली सुशोभित हो।
बरसई सुमन हर्षि सुर बाजहि गगन निशान। गावहि किन्नर सुरवधु नाचहि चढ़ी विमान। जनक सुता समेत प्रभु शोभा अमित अपार। देखि भालु कपि हर्षे जय रघुपति सुख सार। मंगल भवन अमंगल हारी द्रवउ सो दशरथ अजिर बिहारी।
देवता हर्षित होकर फूल बरसाने लगे, आकाश में डंके बजने लगे, किन्नर गाने लगे, विमानों पर चढ़ी अप्सराएं नाचने लगी। श्री जानकी जी सहित प्रभु श्री रामचंद्र जी की अपरिमित और अपार शोभा देखकर रीछ वानर हर्षित हो गए और सुख के साथ श्री रघुनाथ जी की जय बोलने लगे।
तब रघुपति अनुशासन पाई मातलि चले चरण सिरुनाई। आए देव सदा स्वारथी बचन कहीं जनु परमारथी।
तब श्री रघुनाथ जी की आज्ञा पाकर इंद्र का सारथी मातली चरणों में सिर नवाकर चला गया। तदंतर सदा के स्वार्थी देवता आए। वे ऐसे वचन कह रहे हैं मानो बड़े परमार्थी हों।
दीन बंधु दयाल रघुराया देव कीन देवन परदाया। विश्व द्रोरथ ये खल कामी निज अग गयऊ कुमार गामी।
हे दीनबंधु, हे दयालु रघुराजा, हे परम देव, अपने देवताओं पर बड़ी दया की है आपने। विश्व के द्रोह में तत्पर यह दुष्ट कामी और कुमार्ग पर चलने वाला रावण अपने ही पाप से नष्ट हो गया।
तुम समरूप ब्रह्म अविनाशी सदा एक रस सहज उदासी। अकल अगुण अज अनग अनामय अजित अमोघ शक्ति करुणामय।
आप समरूप ब्रह्म अविनाशी नित्य एक रस स्वभाव से ही उदासीन अखंड निर्गुण अजन्मे निष्पाप निर्विकार अजेय अमोघ शक्ति और दयामय हैं।
मीन कमठ सूकर नर हरि, बामन परशुराम वपुधरी। जब जब नाथ सुरन दुख पायौ, नाना तन धरि तुमहु नसायौ।
आपने ही मत्स्य, कच्छप, वराह, नरसिंह, वामन और परशुराम के शरीर धारण किए हैं। हे नाथ, जब जब देवताओं ने दुख पाया तब तब अनेकों शरीर धारण करके आपने ही उनका दुख नाश किया।
यह खल मलिन सदा सुर द्रोही, काम लोभ मद रत अति कोही। अद शिरोमणि तब पद पावा, यह हमरे मन विस्मय आवा।
यह दुष्ट मलिन हृदय देवताओं का नित्य शत्रु, काम, लोभ और मद के परायण तथा अत्यंत क्रोधी था। ऐसे अधर्मों के शिरोमणि ने भी आपका परम पद पा लिया। इस बात का हमारे मन में आश्चर्य हुआ।
हम देवता परम अधिकारी, स्वारथ रत प्रभु भगति पिसारी। भव प्रवाह संतत हम परे, अब प्रभु पाही शरण अनुसरे।
हम देवता श्रेष्ठ अधिकारी होकर भी स्वार्थ परायण हो आपकी भक्ति को भुलाकर निरंतर भव सागर के प्रवाह में पड़े हैं। अब हे प्रभु, हम आपकी शरण में आ गए हैं, हमारी रक्षा कीजिए।
करि बीनती सुर सिद्ध सब, रहे जै तै कर जोरी। अति सप्रेम तन पुलकि विधि, स्तुति करत बहोरी। मंगलभवनअमंगलहारी, द्रवउसु दशरथ अजिर बिहारी।
विनती करके देवता और सिद्ध सब जहां के तहां हाथ जोड़े खड़े रहे। तब अत्यंत प्रेम से पुलकित शरीर होकर ब्रह्मा जी स्तुति करने लगे।
जय राम सदा सुख धाम हरे, रघुनायक सायक चाप धरे। भव बारन दारन सिंह प्रभो, गुण सागर नागर नाथ विभो।
हे नित्य सुखधाम और दुखों को हरने वाले हरि, हे धनुष बाण धारण किए हुए रघुनाथ जी, आपकी जय हो। हे प्रभु, आप भव रूपी हाथी को विदीर्ण करने के लिए सिंह के समान हैं। हे नाथ, सर्वव्यापक आप गुणों के समुद्र और परम चतुर हैं।
तन काम अनेक अनूप छवि, गुण गावत सिद्ध मुनिंद्र कवि। जसु पावन रावण नाग महा, खगनाथ जथा करि कोप गहा।
आपके शरीर के अनेकों कामदेवों के समान परम परंतु अनुपम छवि है। सिद्ध मुनीश्वर और कवि आपके गुण गाते रहते हैं। आपका यश पवित्र है। आपने रावण रूपी महासर्प को गरुड़ की तरह क्रोध करके पकड़ लिया।
जन रंजन भंजन शोक भयम गत क्रोध सदा प्रभु बोधमयम अवतार उदार अपार गुणम मही भार विभंजन ज्ञान घनम।
हे प्रभु, आप सेवकों को आनंद देने वाले, शोक और भय का नाश करने वाले, सदा क्रोध रहित और नित्य ज्ञान स्वरूप हैं। आपका अवतार श्रेष्ठ, अपार दिव्य गुणों वाला, पृथ्वी का भार उतारने वाला और ज्ञान का समूह है।
अज व्यापक मेघ मनादि सदा करुणा कर राम नमामि मुदा। रघुवंश विभूषण दूष नहाकृत भूप विभूषण दीनु रहा।
किंतु अवतार लेने पर भी आप नित्य, अजन्मा, व्यापक, एक और अनादि हैं। हे करुणा की खान श्री राम जी, मैं आपके बड़े ही हर्ष के साथ नमस्कार करता हूँ। हे रघुकुल के आभूषण, हे दूषण, राक्षस को मारने वाले तथा समस्त दोषों को हरने वाले, विभीषण दीन था, उसे आपने लंका का राजा बना दिया।
गुण ज्ञान निधान अमान अजम नित राम नमामि विभुम विजृजम। भुज दंड प्रचंड प्रताप बलम खल वृंद निकंद महाकुशलम।
हे गुण और ज्ञान के भंडार, हे मान रहित, हे अजन्मा, व्यापक और मायिक विचार विकारों से रहित श्री राम, मैं आपको नित्य नमस्कार करता हूँ। आपके भुजदंडों का प्रताप और बल प्रचंड है। दुष्ट समूह के नाश करने में आप परम निपुण हैं।
बिनु कारण दीन दयाल हितम छवि धाम नमामि रमा सहितम भवतारन कारण काज परम मन संभव दारुण दोष हरम।
हे बिना ही कारण दीनों पर दया तथा उनका हित करने वाले और शोभो शोभा के धाम, मैं श्री जानकी जी सहित आपको नमस्कार करता हूँ। आप भवसागर से तारने वाले हैं। का, कारण रूपा प्रकृति और कार्य रूप जगत दोनों से परे हैं और मन से उत्पन्न होने वाले कठिन दोषों को हरने वाले हैं।
सर चाप मनोहर द्रोण धरम जल जारुण लोचन भूप बरम सुख मंदिर सुंदर श्री रमनम मदमार मुदा ममता समनम।
आप मनोहर बाण, धनुष और तरकस धारण करने वाले हैं। कमल के समान रक्तवर्ण आपके नेत्र हैं। आप राजाओं में श्रेष्ठ, सुख के मंदिर, सुंदर श्री लक्ष्मी जी के वल्लभ तथा मद, काम और झूठी ममता के नाश करने वाले हैं।
अनवद्य अखंड न गोचर गो सब रूप सदा सब होई न सो। इति वेद वदन्ति न दंत कथा रवि आतप भिन्न भिन्न जथा।
आप अनिंद्य या दोष रहित हैं, अखंड हैं, इंद्रियों के विषय नहीं है। सदा स्वरूप होते हुए भी आप वह सब कभी हुए ही नहीं, ऐसा वेद कहते हैं। यह कोई दंत कथा कोरी कल्पना नहीं है। जैसे सूर्य और सूर्य का प्रकाश अलग अलग हैं और अलग नहीं भी हैं, वैसे ही आप भी संसार से भिन्न तथा अभिन्न दोनों ही हैं।
कृत कृत्य विभो सब बानर ए निरखति तवानन सादर जे दिग जीवन देव शरीर हरे तब भक्ति बिना भव भूलि परे।
हे व्यापक प्रभु, ये सब वानर कृतार्थ रूप हैं जो आदर पूर्वक ये आपका मुख देख रहे हैं। हे हरे, हमारे जीवन और देव शरीर को धिक्कार है जो हम आपकी भक्ति से रहित हुए संसार में भूले पड़े हैं।
अब दीन दयाल दया करिए मति मोरि विभेद करी हरिये जेहि ते विपरीत क्रिया करिए दुख सो सुख मानि सुखी चरिए।
हे दीन दयालु, अब दया कीजिए, मेरी उस विभेद उत्पन्न करने वाली बुद्धि को हर लीजिए जिससे मैं विपरीत कर्म करता हूँ और जो दुख है उसे सुख मानकर आनंद से विचरता हूँ।
खल खंडन मंडन रम्य क्षमा पद पंकज सेवित शंभु उमा नृप नायक दे वरदान मिदं चरणाम्बुज प्रेम सदा सुभदम।
आप दुष्टों का खंडन करने वाले और पृथ्वी के रमणीय आभूषण हैं। आपके चरण कमल श्री शिव पार्वती द्वारा सेवित हैं। हे राजाओं के महाराज, मुझे यह वरदान दीजिए कि आपके चरण कमलों में सदा मेरा कल्याणदायक प्रेम हो।
विनय कीनि चतुरानन प्रेम पुलकी अतिगात शोभा सिंधु बिलोकत लोचन नहीं अगाध। मंगलभवनअमंगलहारी द्रवउसु दशरथ अजिर बिहारी।
इस प्रकार ब्रह्मा जी ने अत्यंत प्रेम पुलकित शरीर से विनती की। शोभा के समुद्र श्री राम जी के दर्शन करते करते उनके नेत्र तृप्त ही नहीं होते थे।
तेहि अवसर दर्शन उदय आए, तन बिलोकी नयन जल छाए। अनुज सहित प्रभु बंदन कीना, आशीर्वाद पिता तब दीना।
उसी समय दशरथ जी वहाँ आए। पुत्र को देखकर उनके नेत्रों में प्रेम अश्रु का जल छा गया। छोटे भाई लक्ष्मण जी सहित प्रभु ने उनकी वंदना की और तब पिता ने उनको आशीर्वाद दिया।
तात सकल तब पुण्य प्रभाव, जीत्यौ अजय निशाचर राव। सुनि सुत बचन प्रीति अति बाड़ी, नयन सलिल रोमावली खाड़ी।
श्री राम जी ने कहा, हे तात, यह सब आपके गुणों का प्रभाव है जो मैंने अजय राक्षस राज को जीत लिया है। पुत्र के वचन सुनकर उनकी प्रीति अत्यंत बढ़ गई, नेत्रों में जल छा गया और रोमावली खड़ी हो गई।
रघुपति प्रथम प्रेम अनुमाना, चितई पितई दीन्यु दृढ़ ज्ञाना। ताते उमा मोक्ष नहीं पायो, दशरथ भेद भगति मनु लायो।
श्री रघुनाथ जी ने पहले के प्रेम को विचार कर पिता की ओर देखकर ही उन्हें अपने स्वरूप का दृढ़ ज्ञान करा दिया। हे उमा, दशरथ जी ने भेद भक्ति में अपना मन लगाया था, इसी से उन्हें उन्हों, उन्होंने मोक्ष नहीं पाया।
सगुण उपासक मोक्ष न लेही, तिन कहु राम भगति निज देही। बार बार करि प्रभु प्रणामा, दशरथ हर्षि गए सुरधामा।
माया रहित सच्चिदानंद में स्वरूप भूत दिव्य गुण युक्त सगुण स्वरूप की उपासना करने वाले भक्त इस प्रकार मोक्ष लेते भी नहीं। उनको श्री राम जी अपने भक्ति देते हैं। प्रभु को इष्ट बुद्धि बार से बार बार प्रणाम करके दशरथ जी हर्षित होकर देवलोक चले गए।
अनुज जानकी सहित प्रभु कुशल कोसलाधीश, शोभा देखी हर्षि मन स्तुति कर सुर ईस। मंगलभवनअमंगलहारी, द्रवउसु दशरथ अजिर बिहारी।
छोटे भाई लक्ष्मण जी और जानकी जी सहित परम कुशल प्रभु कोसलाधीश की शोभा देखकर देवराज इंद्र मन में हर्षित होकर स्तुति करने लगे।
जय राम शोभा धाम, दायक प्रणत विश्राम। धृत द्रोण बर सर चाप, भुज दंड प्रबल प्रताप।
शोभा के धाम शरणागत को विश्राम देने वाले श्रेष्ठ तर्कस धनुष और बाण धारण किए हुए प्रबल प्रतापी भुज दंडों वाले श्री रामचंद्र जी की जय हो।
जय दूष नारी खरारी, मर्दन निसाचर धारी। जय दुष्ट मार्यौ नाथ, भय देव सकल सनाथ।
हे खरदूषण के शत्रु और राक्षसों की सेना के मर्दन करने वाले, आपकी जय हो। हे नाथ, आपने इस दुष्ट को मारा जिससे सब देवता सनाथ हो गए।
जय हरन धरनी भार, महिमा उदार अपार। जय राम नारी कृपाल, किए जातु भान बिहाल।
हे भूमि का भार हरने वाले, हे अपार श्रेष्ठ महिमा वाले, आपकी जय हो। हे रावण के शत्रु, हे कृपालु, आपकी जय हो। आपने राक्षसों को बेहाल कर दिया।
लंकेश अति बल गर्भ, किए बस सुर गंधर्व। मुनि सिद्ध नर खग नाग, हटि पंथ सबके लाग।
लंकापति रावण को अपने बल का बहुत घमंड था। उसने देवता और गंधर्व सभी को अपने वश में कर लिया था और वह मुनि सिद्ध मनुष्य, पक्षी और नाग आदि सभी के हठ पूर्वक पीछे पड़ गया था।
पर द्रोह रत अति दुष्ट, पायो सुफल पापिष्ट। अप सुनहु दीन दयाल, राजीव नयन विशाल।
वह दूसरों के द्रोह करने में तत्पर और अत्यंत दुष्ट था। उस पापी ने वैसा ही फल पाया। अब हे दीनों पर दया करने वाले, हे कमल के समान विशाल नेत्रों वाले, सुनिए।
मोही रहा अति अभिमान, नहीं को मोही समान। अब देखी प्रभु पद कंज, गतमान प्रद दुख पुंज।
मुझे अत्यंत अभिमान था कि मेरे समान कोई नहीं है, पर अब प्रभु के चरण कमलों के दर्शन करने से दुख समूह का देने वाला मेरा यह अभिमान जाता रहा।
को ब्रह्म निर्गुण ध्याव, अव्यक्त जय श्रुति गाव। मोहि भाव कौशल भूप, श्री राम सगुन स्वरूप।
कोई उन निर्गुण ब्रह्म का ध्यान करते हैं जिन्हें वेद अव्यक्त कहते हैं, परंतु हे राम जी, मुझे तो आपका यह सगुण कौशल राज स्वरूप ही प्रिय लगता है।
वैदेही अनुज समेत मम हृदय करऊँ निकेत। मोहि जानिए निज दास दे भक्ति रमा निवास।
श्री जानकी जी और छोटे भाई लक्ष्मण जी सहित मेरे हृदय में अपना घर बनाइए। हे रमा निवास, मुझे अपना दास समझिए और अपनी भक्ति दीजिए।
दे भक्ति रमा निवास त्रास हरन स्वरन सुखदायकम। सुख धाम राम नमामि काम अनेक छवि रघुनायकम। सुरवृंद रंजन द्वंद भंजन मनुज जतन अतुलित बलम। ब्रह्मादि शंकर सेव्य राम नमामि करुणा कोमलम।
हे रमानिवास, हे शरणागत के भय को हरने वाले और उसे सब प्रकार का सुख देने वाले, मुझे अपनी भक्ति दीजिए। हे सुख के धाम, हे अनेकों कामदेवों की छवि वाले रघुकुल के स्वामी श्री रामचंद्र जी, मैं आपको नमस्कार करता हूँ। हे देव समूह को आनंद देने वाले, जन्म मृत्यु हर्ष विषाद सुख दुख आदि द्वंद्वों के नाश करने वाले, मनुष्य शरीरधारी अतुलनीय बल वाले, ब्रह्मा और शिव आदि से सेवनीय, करुणा से कोमल श्री राम जी, मैं आपको नमस्कार करता हूँ।
अब करी कृपा बिलोकी मोहि आय सुदेहु कृपाल। का करूँ सुनि प्रिय बचन बोले दीन दयाल। मंगलभवनअमंगलहारी द्रवउ दशरथ अजिर बिहारी।
हे कृपालु, अब मेरी और कृपा करके देखकर आज्ञा दीजिए कि मैं क्या करूँ। इंद्र के ये प्रिय वचन सुनकर दीन दयालु श्री राम जी बोले,
सुनु सुरपति कपि भालु हमारे परे भूमि निशिचरन जे मारे। मम हित लागी तजे इन प्राणा सकल जियाऊं सुरेश सुजाना।
हे देवराज सुनो, हमारे वानर भालू जिन्हें निशाचरों ने मार डाला है, पृथ्वी पर पड़े हैं। उन्होंने मेरे हित के लिए अपने प्राण दिए हैं। सुजान देवराज, इन सबको जिला दो।
सुनु खगेश प्रभु कै यह बानी अति अगाध जानई मुनि ज्ञानी। प्रभु सक दुर्भुवन मारि जियाई केवल सकहि दीनी बड़ाई।
काक भुशुंडी जी कहते हैं, हे गरुड़ सुनिए, प्रभु के ये वचन अत्यंत गूढ़ हैं, ज्ञानी मुनि ही इन्हें जान सकते हैं। प्रभु श्री राम जी त्रिलोकी को मारकर जिला सकते हैं, यहाँ तो उन्होंने केवल इंद्र को बड़ाई दी है।
सुधा बरसि कपि भालु जियाए, हरषि उठे सब प्रभु पही आए। सुधा वृष्टि भई दुहु दल ऊपर, जिये भालु कपि नहीं रजनी चर।
इंद्र ने अमृत बरसाकर वानर भालुओं को जिला दिया। सब हर्षित होकर उठे और प्रभु के पास आए। अमृत की वर्षा दोनों ही दलों पर हुई, पर रीछ वानर ही जीवित हुए, राक्षस नहीं।
रामाकार भये तिनके मन मुक्त भये, छूटे भव बंधन। सुर अंसिक सब कपि अरु रीछा, जिये सकल रघुपति की इच्छा।
क्योंकि राक्षस के मन तो मरते समय रामाकार हो गए थे, अतः वे मुक्त हो गए, उनके भव बंधन छूट गए। किंतु वानर और भालू तो सब देवांश भगवान की लीला के परिकर थे, इसलिए वे सब रघुनाथ जी की इच्छा से जीवित हो गए।
राम सरिस को दिन हितकारी, कीने मुक्त निशाचर झारी। खल मल धाम काम रत रावण, गति पाई जो मुनि बर पावन।
श्री राम जी के समान दीनों का हित करने वाला कौन है, जिन्होंने सारे राक्षसों को मुक्त कर दिया। दुष्ट पापों के घर और कामी रावण ने भी वही गति पाई जिसे श्रेष्ठ मुनि भी नहीं पाते।
सुबन बरसि सब सुर चले, चढ़ी चढ़ी रुचिर विमान। देखी सुअवसर प्रभु पही, आयउ शंभु सुजान। परम प्रीति कर जोरि जुग, नलिन नयन भरि बारी। पुलकित तनु गद गद गिरा, विनय करत त्रिपुरारी। मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवउ सो दशरथ अजिर बिहारी।
फूलों की वर्षा करके सब देवता सुंदर विमानों पर चढ़ चढ़ कर चले। तब सुअवसर जानकर सुजान शिवजी प्रभु श्री रामचंद्र जी के पास आए और परम प्रेम से दोनों हाथ जोड़कर कमल के समान नेत्रों में जल भरकर पुलकित शरीर और गदगद वाणी से त्रिपुरारी शिवजी विनती करने लगे। माम वृक्ष रघुकुल नायक धृत बर चाप रुचिर कर सायक मोह महाघन पटल ब्रह्मजन संशय विपिन अनल सुर रंजन।
हे रघुकुल श्रेष्ठ, अपने सुंदर हाथों में श्रेष्ठ धनुष और सुंदर दीप्तमान बाण धारण किए हुए आप मेरी रक्षा कीजिए। आप महामोह रूपी मेह समूह के लिए प्रचंड वायु हैं, संशय रूपी वन के लिए साक्षात अग्नि हैं और देवताओं के लिए आनंद स्रोत हैं।
अगुण सगुन गुण मंदिर सुंदर भ्रमतम प्रबल प्रताप दिवाकर काम क्रोध मद गंज पंचानन बसहु निरंतर जन मन कानन।
आप निर्गुण सगुण और दिव्य गुणों के सुंदर मंदिर हैं। ब्रह्म रूपी अंधेरे के लिए प्रबल प्रतापी सूर्य हैं। काम क्रोध और मद रूपी हाथियों के लिए सिंह रूप आप मुझ सेवक के मन रूपी वन में नित्य वास कीजिए।
विषय मनोरथ पुंज कुंज बन प्रबल तुषार उदार पार मन भव बारिधि मंदर परमम दर बारय तारय संसृति दुस्तर।
विषय वासनाओं के समूह रूपी कमल वन के लिए आप प्रबल पाला हैं, उदार और मन की पहुँच से परे हैं। भव सागर को मथने के लिए आप मंदराचल हैं। आप हमारे परम भय को दूर कीजिए और हमें दुस्तर संसार सागर से पार कीजिए।
श्याम गात राजीव बिलोचन दीन बंधु प्रणारति मोचन अनुज जानकी सहित निरंतर बसहु राम नृप मम उर अंतर। मुनिरंजन महि मंडन मंडल तुलसीदास प्रभु त्रास विखंडन।
हे श्याम सुंदर शरीर, हे कमल दल के समान विशाल नेत्रों वाले, हे दीन बंधु, हे शरणागत के दुख को छुड़ाने वाले, हे राजा रामचंद्र जी, आप छोटे भाई लक्ष्मण और जानकी जी के साथ मेरे हृदय के अंदर नित्य निवास कीजिए। आप मुनियों को आनंद देने वाले, पृथ्वी मंडल के आभूषण, तुलसीदास के प्रभु और भय के विध्वंसक हैं।
नाथ जब ही कोसलपुरी हो ही तिलक तुम्हार कृपा सिंधु में आउब देखन चरित उदार।
हे नाथ, अयोध्यापुरी में जब आपका राजतिलक होगा तब हे दया सिंधु, मैं वहाँ आपकी उदार लीला देखने आऊँगा।
करि बिनती जब शंभु सिधाए तब प्रभु निकट विभूषण आए। नाई चरण सिरु कै मधुबानी विनय सुनहु प्रभु सारंग पानी।
जब विनती करके शिवजी चले गए तब विभीषण जी प्रभु के निकट आए और चरणों में मस्तक नवाकर उन्होंने कोमल वाणी में कहा, हे शारंग धनुष के धारण करने वाले प्रभु, मेरी विनती सुनिए।
सकुल सदल प्रभु रावण मारयो पवन जस त्रिभुवन विस्तार्यो। दीन मलिन हिन मति जाति मो पर कृपा कीन्ही बहु भांति।
हे प्रभु, आपने कुल और सेना सहित रावण का संहार किया, तीनों लोकों में अपने पवित्र यश का विस्तार किया और मुझ जैसे दीन, पापी, बुद्धिहीन और जातिहीन पर अनेक प्रकार से कृपा की।
अब जन ग्रह पुनित प्रभु कीजिए, मंजन करि समर समझीजिए। देखी कौस मंदिर संपदा, देहु कृपाल कपिन महु कहु मुदा।
अब हे प्रभु, इस सेवक के घर को पवित्र कीजिए और चलकर स्नान कीजिए, जिससे युद्ध की थकावट मिट जाए। हे कृपालु, खजाना, महल और संपत्ति का निरीक्षण कर वानरों को सहर्ष दीजिए।
सब विधि नाथ मोहि अपनाइए, पुनि मोहि सहित अवधपुर जाइए। सुनत बचन मृदु दीन दयाला, सजल बहे दो नयन बिसाला।
हे नाथ, मुझे सब विधि अपना लीजिए और फिर हे प्रभु मेरे साथ ही अयोध्यापुरी को पधारिए। विभीषण जी के कोमल वचन सुनते ही दीन दयालु प्रभु के दोनों विशाल नेत्र प्रेम अश्रुओं से सजल हो गए।
तोर कोस ग्रह मोर सब, सत्य वचन सुनु भ्रात। भरत दशा सुमिरत मोहि, निमिष कल्प समजात। तापस बेश गात कृस, जपत निरंतर मोही। देखो बेगी सो जतनु करु, सकानि हो रहु तोही। बीते अवधि जाऊ जो जियत न पावऊँ बीर।
श्री राम ने
सुमिरत अनुज प्रीति प्रभु, पुनि पुनि पुलक शरीर। करेहु कलप भरि राज तुम, मोहि सुमेरहु मन माही। पुनि मम धाम पाहियो, जहाँ संत सब जाही।
मंगलभवनअमंगलहारी, द्रवउसु दशरथ अजिर बिहारी। श्री राम ने कहा, हे भाई सुनो, तुम्हारी संपदा, महल महल आदि सब मेरे ही है। यह बात सच है, परंतु भरत की दशा का स्मरण कर मुझे एक एक पल कल्प के समान बीत रहा है। तपस्वी के वेश में अपने दुबले शरीर से वे निरंतर मेरा नाम जप रहे हैं। हे मित्र, वही उपाय करो जिससे मैं जल्द से जल्द उन्हें देख सकूं। मैं तुमसे निहोरा करता हूँ, यदि मैं अवधि के समाप्त होने पर जाता हूँ तो भाई को जीता ना पाऊंगा। छोटे भाई भरत जी के प्रेम का स्मरण कर प्रभु का शरीर बार बार रोमांचित हो रहा है। श्री राम ने फिर कहा, हे विभीषण, तुम कल्प भर राज्य करना और मन ही मन मेरा स्मरण करते रहना। फिर तुम मेरे उस परम धाम को पालोगे जहाँ मरणोपरांत सब संत जाते हैं।
सुनत विभीषण बचन राम के, हर्षि गहे पद कृपा धाम के। बानर भालू सकल हर्षाने, मही प्रभु पद गुण बिमल बखाने।
श्री रामचंद्र जी के वचन सुनते ही विभीषण जी ने प्रसन्न होकर दया निधान श्री राम जी के पांव पकड़ लिए। सब वानर भालू प्रसन्न होकर और प्रभु के चरण पकड़कर उन्हें दिव्य गुणों का गान करने लगे।
बहुरी विभीषण भवन सिधायो, मणिगन बसन विमान बरायो। ले पुष्पक प्रभु आगे राखा, हसी करि कृपा सिंधु तब भाषा।
तदनंतर विभीषण जी अपने महल को गए और उन्होंने मणियों के समूहों और वस्त्रों से विमान को भरा दिया। फिर उस पुष्पक विमान को लाकर प्रभु के सामने रखा। तब दया सागर श्री राम जी ने हंसकर कहा,
चढ़ी विमान सुनु सखा विभीषण, गगन जाई बरषहु पट भूषण। नभ पर जाई विभीषण तब ही, बरषि दिए मणि अंबर सब ही।
हे मित्र विभीषण, सुनो, विमान पर चढ़कर आकाश में जाकर वस्त्रों और गहनों को बरसा दो। उसी क्षण विभीषण जी ने आसमान में जाकर सारे मणि और वस्त्र बरसा दिए।
जोई जोई मन भावई सोई लेही, मणि मुख मेलि डारी कपि देही। हसे राम श्री अनुज समेता, परम कौतुकी कृपा निकेता।
जिसके मन को जो रुचता है वह वही ले लेता है। मणियों को मुंह में डालकर वानर फिर उन्हें खाने की चीज ना समझकर उगल देते हैं। इस कौतुक को देखकर परम विनोदी कृपा निकेत श्री राम जी, सीता जी और लक्ष्मण जी सहित हंसने लगे।
मुनि जेहि ध्यान न पावहि नेति नेति कह वेद। कृपा सिंधु सोहि कपिन सन करत अनेक विनोद। उमा जोग जप दान तप नामक व्रत नेम। राम कृपा नहीं करहि तसी जसी निष्केवल प्रेम।
जो मुनियों को ध्यान में भी प्राप्त नहीं होते, जिन्हें वेद नेति नेति कहते हैं, वे ही कृपा सागर श्री राम जी वानरों के साथ तरह तरह के विनोद कर रहे हैं। शिवजी जी कहते हैं, हे उमा, नाना प्रकार के योग, जप, दान, तप, यज्ञ, व्रत और नियम करने पर भी श्री राम जी वैसी कृपा नहीं करते जैसी शुद्ध बुद्ध, बुद्ध शुद्ध प्रेम होने पर करते हैं।
भालू कपिन भट भूषण पाए, पहिरि पहिरि रघुपति पही आए। नाना जिनस देखी सब कीसा, पुनि पुनि हसत कोसलाधीशा।
भानु और वानर वस्त्र और आभूषण पाकर तथा उन्हें पहन पहन कर श्री रघुनाथ जी के पास आए। अनेक जातियों के वानरों को देखकर कौशलपति श्री राम जी बार बार हंस रहे हैं।
चितई सब नहीं पर किनि दाया, बोले मृदुल बचन रघुराया। तुमरे बल मैं रावण मार्यो, तिलक विभीषण कह पुनि सार्यो।
श्री रघुनाथ जी ने सबकी ओर देखकर उन पर दया की। फिर वे कोमल मधुर वचन बोले, हे भाइयों, तुम्हारे ही बल से मैंने रावण को मारा और फिर विभीषण का तिलक किया है।
निज निज गृह अब तुम सब जाहु, सुमिरेहु मोहि डर पहु जनि काहू। सुनत बचन प्रेमाकुल बानर, जुरि पानी बोले सब सादर।
अब तुम अप, अपने अपने घर जाओ, वहाँ मेरा स्मरण करते रहना और किसी से ना डरना। ये वचन सुनते ही सब वानर प्रेम विवल हो गए। उन्होंने हाथ जोड़कर आदर पूर्वक कहा,
प्रभु जोई कहू तुम ही सब सोहा, हमरे होत बचन सुनि मोहा। दीन जानि कपि किए सनाथा, तुम है त्रिलोक ईस रघुनाथा।
हे प्रभु, आप जो कुछ भी कहें आपको सब शोभा देता है, परंतु आपके वचन सुनकर हमें मोह होता है। हे रघुनाथ जी, आप तीनों लोकों के स्वामी हैं। हम वानरों को दीन जानकर ही आपने हमें सनात किया है।
सुनी प्रभु बचन लाज हम मरही, मसक कहू खग पतित करही। देखी राम रुख बानर रीचा, प्रेम मगन नहीं ग्रह के ईछा।
प्रभु के वचन सुनकर हम लाज के मारे मरे जा रहे हैं। कहीं मच्छर भी गरुड़ की भलाई कर सकते हैं। श्री राम जी का रूप देखकर रीछ वानर प्रेम विभोर हो गए। उन्हें घर जाने की इच्छा नहीं होती।
प्रभु प्रेरित कपि भालु सब राम रूप उर राखी। हर विषाद सहित चले बिन विविध विधि भाषी। कपिपति नील रीछपति अंगद नल हनुमान, सहित विभीषण ऊपर जे जूतप कपि बलवान। कही न सकई कछु प्रेम बस भरी भरी लोचन बरी। सनमुख चित वही राम तन नैनन निमेष निवारी।
परंतु प्रभु द्वारा प्रेरित होकर सब वानर भालू श्री राम जी के रूप को हृदय में धारण कर और तरह तरह से विनती करके हर्ष और विषाद के साथ घर को चले। वानर राज सुग्रीव, नील, ऋक्षराज जामवान, अंगद, नल और हनुमान और विभीषण सहित और जितने महाबली वानर सेनापति हैं, वे कुछ बोल नहीं सकते। प्रेमवश आँखों में जल भर भर कर पलक मारना छोड़ना छोड़कर सम्मुख होकर श्री राम जी के शरीर की और एक टक देख रहे हैं। जय सिया राम।
जय सिया।